और बहुत बड़ा परभाव पड़ता है और आज आशिरिवाद कहीं न कहीं पूरे गाउं ने संदीप लोट को दिया है तो देख सकते हूं यहां पर बार में नाना जी तो कैसे मनाते थोड़ा इस ऐसे पता है दस से ग्यारा हजार वोट है पिल्कु जी बिल्कु जी बड़ा कोश्चन है जब भी अमेले मनता है नर्वाना का तो दनोरी गाउं का एहम रोल होता है दस से ग्यारा हजार वोट है दनोरी गाउं में बहुत से सफसर भी है और पिता जी के साथ पढ़ने वाले हैं यह सभी बच्चे हैं तो काफी अच्छा यहां अपने को अच्छा महूल में लिए और बाकिया पाचन देवल्मेंट की बात करें सर मार्किट बहुत बढ़ी है सभी दर्शकों नमस्का धनोरी गाउं में पहुंचे हैं और धनोरी गाउं में रामफर लोट जी के पुत्तर संदीप लोट जी पहुंचे हैं जनता के बीच में करने सबसोंे करते हैं जो एकता जो करता हैं मतल्य स्कुषें पहुद्स तक हब कर दो कि अधिर स्कुषन मतला जीए만 हिसमें वहां है खी घाला में में करते हैं मुधलत धर आक है सब्सक्राइब तो नहीं सारी बाते हैं प्रफ्टेर मिलें तो ज्यादा अच्छा है अब दार जी मारा इस वारा जी आए तो आज पर दार जी आज नमबर्दार जी आज़ादा लो कि में देखने हैं यह मेरा जादर यह मेरा पापा रहा है अब अपनी कोई पार्टी का विचार बनावां गेता है मैं सारे मेरे के लिए बढ़े लिए पार्टी का विचार बनावां गेता है तो कैसे बात बढ़ेगी ठीक है नहीं साल मुबार्ट भबाव पड़ता है और आज आश्रिवाद कहीं न कहीं पूरे गाउं ने संदीप लोट को दिया है तो देख सकते हैं यहां पर बैठे हुए हैं सभी गाउं के लोग है जो तो पर जादा जादा खबर को शेर करें आप दे सकते हैं दनोरी की गडियों में जो गडियों के अंदर देख सकते हैं स्वागत करते हुए गाउं में बहुत बढ़िया आव जी डालो जी सारे डालते रो संदीव लोट का जोरदार स्वागत धनोरी गाउं में बहुत बढ़िया क्या आप बात है जी तो सभी यंग्स्टर है में अधिरबाद लेते हुए संदीव लोट जी पहुंचे वो भी युवा चाहरा है आपको नहीं लगता कि 2024 में युवा चाहरे को मौका मिलना चाहिए मिलना चाहिए साथ हो आपने साथ है आजी बाइसाब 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 तो यह है हमारे देश की युवा पीडि जो आगे MLO को मनाने वाली है और बुजरुगों से बातचीत करते हुए जो जितने भी साथी हैं ख़बर को ज्यादा ज्यादा शेयर करें लाइव तस्वीर आप दे सकते हैं धनौरी गाउं से जो 10-11,000 वोट बैंक के हिसाब से बहुत बड़ा माना जाता है और ऐसे में बताया जा रहा है कि यहां पर परभाव बहुत जादा देखने को मिलता है जब भी चुनावाते हैं इस गाउं का बहुत जादा परभाव पड़ता है और गाउं से के लोगों से रूब संदीप लोट जी एक नोजवान युवास आती हैं तो ऐसे में इन पर विश्वाज जताया है और देख सकते हैं पूरा जो मकान है खचा-खच्वाओं से भरा हुआ क्या बात अब कितने पड़े हैं क्या पड़े हैं में कर रहे हैं और फिलाल आज विका के लिए क्या सरकार से क्या रिक्वेस्ट करोगे अगर आप जल्दी से जल्दीबर रिजल्ट निकाड़े हैं बिल्कुल ठीक है तो 2024 के लिए किस कैसा चहरा देखना पसंद करोगे यूँआ चहरा या फिर ठीक है जी बिल्कुल बहुत बड़ी है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है काफिला के साथ बड़े काफिले के साथ जाते हुए तो गाउं टुगाउं जा रहे हैं और गाड़ी वो पीछे खड़ी है देख सकते हैं रम फरलोड़ जी की बड़ा काफिला लेकर डबी टेक सिंग में पहुंचे हैं जहां पर लोगों से मिलेंगे और 2024 का जो चुनावी दंगल है उसकी पहली पारी खेलते हुए दर्शक के कमेंट में ये वदाए सभी दर्शक आपको किस प्रकार का नेता 2024 में चाहिए और उस किस प्रकार से क्या-क्या खुबिया उस नेता के अंदर होनी चाहिए संदीप लोड़ जी आशिरवाद लेते हुए दस किलो जूद का बता रहे है कि एड़ी किलो खोया निकलेगा अच्छा संदीप ये भी बहुत बड़िया बात होती है सब्सक्राइब अधर्य करां रहां जो पार्ट किसा रहे है अधर्य को आगर में इसथी संद्धियों की विजद करेंगी हमें कि अवाद्य कंगी है सबसे बड़े बड़ा भाई भी आया हुआ है बाकी सभी यार दोस्ता सब आए तो बहुत जी साथ देना बड़े बड़े कहां से लेके आता हो कहां से तोड़के लेके आता है या फिर निकालते हैं पर देना बड़े होता है ना चाटा दब्बे होता है उसमें मिलावड तो नहीं फूलागा वह आपके यह जो सहद कौन मनाते हैं आपके परिवार में यह मेरे नागाजी बनाते हुआ तो कैसे मनाते थोड़ा इस ऐसे पता जी को समके अक्षार पहां को लेकर जाता है फिल्क बस घंदे के फूल को खेती होते हैं तो और जैसे जो सफेद्य यह पास रखते हैं उनकी शेंब कर दूर अलग होते हैं तो यह बनाते हैं पहले ही शुरू कि अगर किसी ने मंगवाना हो तो कैसे मंगवाएं जी तो बहुत आपको कैसी लगी खबरें दाबी टेक सिंग की तो संदीब लोड जी ज्यादा ज्यादा शेयर करें ये था धाबी टेक सिंग